भारत ने रविवार को हंगरी में इतिहास रच दिया। भारत की पुरुष और महिला टीमों ने हंगरी के बुडापेस्ट में अंतिम दौर में अपने अपने विरोधियों को हराकर 45वें शतरंज ओलंपियाड में अपना पहला गोल्ड मेडल जीत लिया। ग्यारहवें और अंतिम दौर के मैच में डी गुकेश, अर्जुन एरिगेसी और रमेश बाबू प्रगनंदा के अपने अपने मैच जीतने के बाद पुरुष टीम ने स्लोवेनिया को हराया। महिला टीम ने अजरबैजान के खिलाफ 3.5 का स्कोर किया, जबकि अजरबैजान ने केवल 0.5 का स्कोर किया। डी हरिका ने भारत की जीत में अहम भूमिका निभाई। दिव्या देशमुख ने भी एक बार फिर अपने विरोधियों को पछाड़कर तीसरे बोर्ड पर अपना निजी गोल्ड मेडल पक्का कर दिया। रमेश बाबू वैशाली की बाजी ड्रॉ होने के बाद भारतीय टीम ने वंतिका अग्रवाल की एक और शानदार जीत से अपनी जीत पक्की कर ली। तब भारत ने 2014 में और दूसरा 2022 में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। भारतीय महिलाओं ने भी चेन्नई में 2022 में ब्रॉन्ज मेडल जीता था।